और अब शाम का टाइम हो गया जी, और मैं बनाऊंगी खाना। खाने में मैं गुड्डू के पापा के लिए तो बनाऊंगी सिवैया, क्योंकि आज उनका व्रत है इसलिए। और पहले मैं नमक का दे देती थी उनको, मुझे भी इतना नहीं पता था, तो आप सबने कमेंट करके बताया कि मीठा खाते हैं आज मंगलवार के व्रत में, तो इसलिए मैं सिवैया बनाऊंगी। और सबके लिए मैं बना रही हूँ उड़द की दाल, ये वाली उड़द की दाल। इसमें मैं मूंग मसूर की भी थोड़ी सी मिक्स कर लूंगी, ये हल्की सी हो जाएगी। और खाना आज मैं उधर के लिए भी बनाऊंगी। और ये इंदु लगी हुई है किसी काम में, वो क्या आई तो थी, तो वो कह रही थी कि मेरा बना लेना क्योंकि थक रही वो बहुत। मैं कहा चल मैं बना लूंगी। और ये बच्चे भी यही हैं सब, भैया भी यही काम कर रहे हैं, मैं कहा चलो यही खा लेंगे। तो बस मैं खाना बनाने की तैयारी करती हूँ, दाल रोटी बनाऊंगी और सिवैयाँ बनाऊंगी। और इधर इसके पापा जा रहे हैं ईशू को दवाई दिलवाने के लिए, क्योंकि ईशू की हो रही है तबीयत खराब, पेट में दर्द आज फिर हो रहा, कल सही रही और आज फिर हो रहा। मैं कहा चलो इसे दिखा लो। अभी इसको लेके जाएंगे, ये ज्यादा हो रहा अब थोड़ा हो रहा, कई दिन हो गए बार बार दर्द हो रहा। और इसको डाइजिन वगैरह तो दे रही, मैं कहा कभी ज्यादा दिक्कत बढ़ जा, तो अभी ये दोबारा इसको दिखाने के लिए जा रहे हैं।
यहाँ रख दिए हैं बस मैंने दोनों चीज़ें बनने के लिए। एक, एक गैस पे रख दिया है पहले दूध बॉईल करने के लिए। जब दूध बॉईल हो जाएगा तो उसमें डाल दूंगी जवे। जवे मेरे पास पहले ही भुने हुए रखे हैं। और एक गैस पे रख दिया है मैंने दाल। दाल में सिर्फ जीरे में ही तड़का लगाऊंगी, वो पहले ही लगा दूंगी क्योंकि आज व्रत है। और ये मंगलवार वाले दिन की वीडियो है, उस दिन हम गमले लेने गए थे, उस दिन शाम की। तो यहाँ पे बस मैंने जीरे में ही तड़का लगा दिया है क्योंकि आज व्रत था ना, तो इस वजह से मैं लहसुन प्याज यूज नहीं करती व्रत वाले दिन। तो बस उसमें जीरा धनिया नमक, मतलब जीरा धनिया में तड़का लगा के हल्दी नमक मिर्च डाल दी और हींग डाल दिया। तो दाल में तड़का लग गया। और उधर जो दूध रखा था बॉईल करने के लिए वो भी बॉईल हो चुका है अच्छे से। अब उसमें जो जवे हैं मेरे पास भुने हुए, वे मैंने पहले ही भून के रख लिए थे, तो वो उसके अंदर डाल दिए। तो गैस कम करके रख देंगे और ये धीरे धीरे पकते रहेंगे जब तक खद्दा लगेगा। मैंने घुमा दिया गैस तेज करके, फिर जब खद्दा मतलब पकने शुरू हो गए तो मैंने गैस कम कर दी है। और अब इनमें टाइम तो लगता ही है थोड़ा बनने में, लगभग बीस पच्चीस मिनट, तो जब तक ये बन जाएंगे। यहाँ मैं आटा बना के तैयार कर लूँगी। तो आटा मैंने बना के रख दिया है। अब जो शाम के चाय वगैरह के बर्तन थे सारे ही, बच्चों के भी लंच बॉक्स वगैरह, वो मैं कर दूँगी, क्योंकि जब मैं शाम का खाना बनाती हूँ, शाम के जो चाय वगैरह के बर्तन है तभी बनाती हूँ। गैस पे जैसे सब्जी वगैरह चढ़ा के आटा बन के तब वो बन जाते हैं, तभी साथ साथ मैं अपना चाय के बर्तन कर लेती हूँ, क्योंकि शाम के टाइम मेरे और भी काम हो जाते हैं, जैसे कपड़े रखने, प्रेस करना या फिर और भी बहुत सारे काम होते हैं, तो मैं सोचती हूँ जब मैं रसोई में जाऊँगी तभी जाके सारा एक साथ ही निपटा लूँगी काम। तो यहाँ देखिए शाम को भी मेरे बर्तन काफ़ी हो जाते हैं और दोपहर का जब हम खाना खाते हैं तो दोपहर के तो मैं साथ साथ ही कर देती हूँ, बाकी बच्चे बाद में आते हैं और उनके फिर लंच वगैरह भी हो जाते हैं, लंच बॉक्स, तो फिर शाम के टाइम काफ़ी बर्तन हो जाते हैं। तो यहाँ मैंने सारे बर्तन धो दिए हैं और ईशू भी आ गई थी फिर डॉक्टर के यहाँ से, तो वो मुझे बता रही है कि मम्मा क्या क्या बताया मुझे डॉक्टर ने। और यहाँ बस फिर इसके पापा करने लगे हैं पूजा और मैं बनाने लगी हूँ रोटी। सबसे पहले मैं निकालूंगी गाय के लिए दो रोटी। और कृष्णा पूछ रहा था मुझे कि मम्मा क्या बनाया, और मेरे पास पटड़ी रखी थी तो वो उस पर जैसा ही खड़ा होने लगा एकदम से गिर गया, बच गया बस उसका सिर लगने से। और यहाँ बस सबसे पहले मैंने दो रोटी बना दी है गाय के लिए, वो निकाल दूंगी और ये भगवान जी को भोग लगा देंगे, बस उसके बाद फिर मैं सबके लिए बना दूंगी। तो कुछ दो चार रोटी मैंने बना दी है और भी एक्स्ट्रा सबको देने के लिए, पूजा इन्होंने कर ली। अब बस मैं बच्चों को भी दे दूंगी खाना, क्योंकि बच्चे भी परेशान हो रहे हैं बहुत, और इनको भी दे दूंगी। तो यहाँ देखिए सिवैयाँ जो बनाई मैंने पहले थोड़ी कटोरी में डाल दी है जिससे कि ठंडी हो जाए, थोड़ी देर इनको रख दूंगी, क्योंकि बच्चे फिर गरम गरम मतलब अपने ऊपर ना गिरा गिरा लें तो डर रहता है। तो थोड़ी देर मैं इसको निकाल के रख दूंगी, थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी। इधर दाल भी लगा दूंगी, जो बच्चा दाल वगैरह लेगा तो उनको दे दूंगी। गुड्डू तो ट्यूशन गई थी और कन्हैया भी नहीं था अभी यहाँ पे, और इसके चाचू भी नहीं आए थे, वे भी दुकान पे जा रहे थे दोनों भाई। तो जो भी यहाँ पे हैं बच्चे हैं और गुड्डू के पापा, उनके लिए बस मैंने लगा दिया, उनको दे दूंगी बस खाना अब, और इनको दे दूंगी सिवैयाँ और रोटी, क्योंकि मिट्ठे के साथ ही खाएंगे ना इसलिए। तो सबकी थाली लग के तैयार होगी और यहाँ बैठ गए हैं सब। बच्चों को मैंने बेड पे साइड में बिठा दिया है। और आप सब बोलते हो कि बेड पे खाना नहीं खाते जिस पे सोते हैं। आपको एक बात और बता दूं कि ये जो बाहर वाला दीवान है, हम इस पे सोते नहीं कोई भी, बस ये दिन में जैसा बैठने के लिए यूज किया जाता है। बाकी वैसे मैं कोशिश करती हूँ कि नीचे बिठाऊँ, लेकिन थोड़ा सा ठंड का मौसम हो रहा है, इस वजह से बच्चे नहीं बैठते, तो यहाँ पे ही फिर मैं अखबार डाल के बिठा देती हूँ। और बस फिर कन्हैया भी आ गया था और इसके चाचू भी, उनको भी दे दिया मैंने खाना।
और खाना हमारा हो गया है और मैंने किचन की क्लीनिंग वगैरह सब कर दी, बर्तन कर दिए हैं, सारा समेट दिया मैंने किचन का काम। और आज बस दूध तो करना नहीं, क्योंकि दूध के मैंने जवे बना दिए थे, सबने जवे खा लिए। और ईशू भी आ गई थी डॉक्टर के यहाँ से, और ईशू बैठी है ये।
और इसको दर्द की दवाई दी है अभी खाना खाने के बाद, और अभी थोड़ा आराम हुआ, वरना दर्द हो रहा था इसको। डॉक्टर ने कहा कि वैसे तो कोई दिक्कत की बात नहीं, लेकिन नॉर्मल हो सकता है दर्द। बाकी दवाई दी है तीन दिन के लिए खाने के लिए, अगर नहीं ठीक हुआ फिर इसका अल्ट्रासाउंड वगैरह करेंगे। तो वैसे तो कह रहे थे कि नॉर्मली हो सकता है, जैसा मैं उन्होंने आइडिया लगाया, मतलब दवाई दी उस हिसाब से। तो देखते हैं तीन दिन की दवाई खिला के इसको।
तो यहाँ अब है नेक्स्ट डे और नेक्स्ट डे मतलब कि दिन है बुधवार एक फरवरी। तो ये सुबह का समय है, बच्चे चले गए हैं स्कूल, उनका मैंने करके दे दिया है नाश्ता वगैरह बना के सब कुछ। उसके बाद बस फिर मैं लगी हूँ अपने काम पे। सबसे पहले काम बच्चों को भेजने के बाद नहाना धोना ही होता है, तो वो मैं करने लगी हूँ। सभी तभी करते हैं बच्चों को भेजने के बाद, क्योंकि जब तक बच्चे स्कूल नहीं जाते तब तक अपना और काम हम नहीं कर पाते। चाहे बच्चे जल्दी जाते हैं, जैसे स्कूल साढ़े सात बजे का था तो जल्दी हो जाता था काम, अब थोड़ा लेट जाते हैं तो लेट ही होता है उसके बाद ही। तो यहाँ बस उनको मैंने नहा धो के अपना फिर कर लिया है थोड़ा सा मेकअप, वो ही बिंदी लिपस्टिक सिंदूर वगैरह लगा लिया, कंघी कर ली और बस उसके बाद अब मैं करूँगी पूजा। पूजा सबसे पहले दिया लगाऊंगी और अपना जो भी है धूप बत्ती लगा के अपना आरती वगैरह कर लूँगी। और जब तक ये भी दोनों भाई नहा धो के तैयार हो जाएंगे। पूजा करने के बाद आ गई हूँ मैं किचन में और बना रही हूँ नाश्ता। नाश्ते में आज सब्जी मैंने बनाई है आलू और गाजर की सब्जी। बच्चों को गाजर की सब्जी दी थी स्कूल में लंच में। और इधर मैंने कर दिया है दूध। सबसे पहले मैं दूंगी कान्हा जी को दूध, क्योंकि सुबह ही मैं दूध का भोग ही लगाती हूँ, या फल होते हैं फल दे देती हूँ दूध के साथ, जैसा केला सेब वगैरह जो भी फ्रूट होते हैं वो देती हूँ। तो भोग मैं लगा के आ गई हूँ, सबसे पहले ही मैंने लगा दिया था। उसके बाद बस ये भी आ गए हैं पूजा करके नहा धो के, तो ये भी अपना नाश्ता ले लेंगे। तो दोनों भाई कर लेंगे और मैं बना दूंगी। तो इनको देने के बाद बस फिर मैंने भी कर लिया था नाश्ता। और नाश्ता करने के बाद सबसे पहला काम होता है अपनी किचन की क्लीनिंग करना। तो यहाँ बर्तन वगैरह मैंने सारे निकाल दिए हैं, इकट्ठे कर दिए हैं सिंक में। आंटी आके करेंगे, आंटी का ही वेट होता है सुबह के टाइम। और बस मेरा जब तक साफ़ सफाई का काम होता है तब तक आंटी भी आ जाती है, क्योंकि अभी दिन थोड़ा मतलब सर्दी का है तो टाइम लग जाता है उनको भी आने में। और ठंड का टाइम है, देखो टाइम तो आ, मतलब लगता ही है, इतनी जल्दी में नहीं आती, दस बजे के करीब ही आती है। और जब तक ही मेरा सारा काम हो पाता है जैसा क्लीनिंग का। तो यहाँ बर्तन वगैरह एक निकालने के बाद मैंने फिर बस अपना गैस वगैरह कर दी है साफ।
तो ये किचन का काम मेरा हो गया है। तो जब जैसे ही मैंने अपना साफ़ सफाई करी, किचन का काम करा, तो तभी आ गए थे इंदू और नीरज भैया यहाँ पे। और ये कहीं मंदिर वगैरह गए थे, शायद कहीं गए थे, कहीं से आए थे, पक्का तो मुझे नहीं पता। कृष्णा भी है। तो ये कहने लगा मम्मा मुझे भूख लग रही। सबसे पहले तो इसको <laughs> रोटी की तो इसे भूख नहीं लगती, इससे दिलवा के लाई हूँ बिस्किट वगैरह। तो यहाँ फिर मैंने सबके लिए बना दी चाय। सबके क्या, मैं तो पीती नहीं चाय, इनके लिए बनाई है और इंदू के और नीरज भैया के लिए। तो यहाँ दोनों के लिए चाय बना दी है। और बस यहाँ पे हमारी बातें भी चल रही, चाय भी पी रहे। और बस इसके पापा और कन्हैया दोनों ऑफिस में हैं, तो यहाँ बैठे हैं दोनों बहनें और नीरज भैया भी। बस कुछ बात चल रही है हमारी, पता नहीं जब इकट्ठे होते हैं सब बैठते हैं तो बातें तो चलती है। एक कृष्णा की इतनी कॉमेडी होती है, खाना तो उसको खाना नहीं, बाकी चीज़ें मैं उसको बता रही, जैसे मैं इसको दुकान पर लेती जाती हूँ ना कई बार, बस उसके पूरे फ्रिज में जाके घुस जाएगा दुकान पे जाके, बिल्कुल भी मतलब यूँ नहीं कि बाहर से ही ले लो। मैं वही बता रही हूँ, मैं इसको अब लेकर नहीं जाऊंगी, ये परेशान करता है। तो यहाँ बस बातें भी चल रही है, चाय भी चल रही है।
ये देखिए जी आज क्या कांड हो गया मेरे पे, बच गए बस। ये देखो, ए, मैंने चाय रख दी बनने के लिए गैस पे, वो कहा चाय बना दूँ, और मैंने कई दिन से पी भी नहीं, मेरा मन सा कर रहा था। बहन भी कहने लगी, ये कहने लगे बना ले, तो मैं चाय रख के चली गई। दूध तो डाला नहीं, चीनी पत्ती अदरक वगैरह डाल के, और गैस थी तेज ही, और एक ही कप पानी था, ज्यादा था ही नहीं इसमें क्योंकि दूध नहीं डाला था। और मेरा फोन आ गया, मैं फोन करती करती उनके पास चली गई, और अब आके देखा मैंने, और ये देखे क्या हो गया, यहाँ धुआं धुआं देखे पूरी रसोई में भी धुआं धुआं हो रहा पूरे घर में। ये देखो देखो, आज तो बच गए हम, ऐसा तो बेटा आग लग जाए। और भिगोना भी यार, ईसू यहाँ बैठी टीवी देख रही, ईसू ने भी देखा नहीं, देखे पूरे घर में धुआं ही धुआं हो रहा। ये देखो आज ऐसा धुआं चढ़ गया, अंदर चली जाओ ऑफिस में। और आज बाल बाल बच गया, घर में कांड हो सकता था बड़ा, आग लग सकती थी। और ये देखिए भिगोना, क्योंकि धुआं धुआं हो रहा था बहुत ज्यादा, अब तो बहुत कम हो गया, एडजस्ट फैन भी चला दिया, जाल भी खोल दिया, लेकिन बहुत ज्यादा हो गया था। और ये भिगोना जैसा जल गया था तो ये और नीचे तभी जैसे चिपक जाता उस पर ही बहुत ज्यादा हो जाता। बस कभी कभी ना कुछ ऐसे काम हो जावे हैं कि बहुत गलत, पता नहीं चलता।
तो अब बस मैं करने लगी हूँ प्रेस, और प्रेस करते हुए ईशू को भी पढ़ा रही हूँ, क्योंकि ईशू का भी रिवीजन अब टेस्ट चल रहे हैं बहुत, हर सब्जेक्ट का डेली होता है, तो उसको भी लेके एक आध घंटा बैठना पड़ता है, क्योंकि ईशू ट्यूशन नहीं जाती, उसको मैं खुद ही करवाती हूँ। तो प्रेस भी कर रही। और बस मेरा दिमाग बहुत डिस्टर्ब रहा पूरी रात भी, मेरे दिमाग में से ना यह बात नहीं निकली कि चाय ऐसा जल गई। वही है, कुछ भी हम कितनी भी कोशिश कर लो लेकिन कब क्या हो जाए पता नहीं चलता। और आपको बता दूं, मैं इन चीज़ों को ना बहुत ध्यान से करती हूँ। कभी भी जैसे मैं चाय रखती हूँ या दूध रखती हूँ तो मैं किचन में से बाहर नहीं आती, अगर आती भी हूँ तो गैस कम करके आती हूँ। आपने भी देखा होगा, जैसे बर्तन वगैरह मैं साफ़ करती हूँ, दूध रखती हूँ गैस पे तो बर्तन साफ़ करते करते ही रखती हूँ, क्योंकि वहाँ पे ध्यान रहता है मेरा। लेकिन पता नहीं अचानक से क्या हुआ, बस मेरे दिमाग ने बिल्कुल भी काम नहीं करा और मैं गैस पे चाय रख के आ गई। और मतलब गैस भी मेरी पूरी तेज़ थी, यानी कि लो की हुई थी मैंने, और किसी को स्मेल भी नहीं आई जले हुए की। आपको ये भी बता दूं, बस जब कुछ घटना होनी होती है ना तो कुछ नहीं पता चलता, ऐसा ही सब कुछ होता चला जाता है। लेकिन बस भगवान का शुक्र है कि बहुत बड़ी घटना होने से बच गई, क्योंकि भिगोना तो बिल्कुल जल ही गया, वो साफ नहीं हुआ, मैंने पानी डाल के रख दिया। और अगर मुश्किल से दो चार मिनट में और ना देखती तो उसमें आग लग सकती थी, और आग लग के वही है, गैस का मामला है, कुछ भी हो सकता है। तो वही है, हमारी थोड़ी सी लापरवाही कब हमें भारी पड़ जाए कुछ नहीं पता चलता। तो जी बस खैर मैं तो यही कहूँगी भगवान ऐसा कुछ ना करे किसी के साथ भी, बस यही। तो अब वीडियो का एंड करती हूँ मैं यहीं पर। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।